गुड मॉर्निंग बच्चों, this is Santosh Santosh Srivastava और हम लोग शुरू करते हैं आज का EDITORIAL READING का सेशन अपना ट्वेंटी एट्थ मई का ट्वेंटी सेवन सेशन, ठीक है। और शुरुआत आप जानते हैं किस चीज़ से होती है, इस कोटेशन से जो आज आपको बहुत अच्छा लगेगा। करें you have got, एक मिनट बच्चों, करें you have got to get up every morning with determination. You have got to get up every morning with determination, यानी प्रतिदिन जब आप उठें तो आपको क्या लेना होगा, एक डिटर्मिनेशन लेना होगा। If you are going to go to bed with satisfaction, यदि आप किस तरीके से सोना चाहते हैं, संतुष्ट के साथ, संतुष्ट के साथ सोना चाहते हैं, तो जब भी आप सुबह उठें, हर सुबह आपके पास क्या होना चाहिए, एक डिटर्मिनेशन होना चाहिए, एक दृढ़ संकल्प होना चाहिए, एक इच्छा शक्ति होनी चाहिए, जो इच्छा शक्ति दिन भर दिन भर आपसे बेहतर कराने की कोशिश करे, ताकि रात में जब आप सोने जाएं तो आपके पास दुनिया की सबसे बड़ी दौलत हो, क्या? सेटिस्फैक्शन। क्योंकि जिसके पास सेटिस्फैक्शन नहीं है उसके पास इस दुनिया में कुछ नहीं है। एक्चुअली जिसके पास संतोष नहीं है उसके पास कुछ नहीं है। संतोष का यानी संतुष्टि का होना बहुत जरूरी बच्चों, ठीक है। तो शुरू करते हैं अपना आज का एम सी क्यू यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो आपके सामने है। ये जो वही वर्ड्स मैंने दिए हैं जो वर्ड्स आपने पिछले EDITORIAL में पढ़े थे। तो जल्दी से बता दें टेक ऑफ का यहां पे क्या अर्थ होगा चारों शब्दों में से। लिफ्ट डाउन होगा या टेक डाउन होगा या लिफ्ट ऑफ होगा या टेल आफ्टर, यहां टेक रहेगा, टेक आफ्टर होगा, क्या रहेगा? टेक आफ्टर का, टेक ऑफ का क्या होगा बच्चों? याद है टेक ऑफ? टेक ऑफ का एक अर्थ था जूते वगैरह कपड़े वगैरह उतारना, एक अर्थ था किसी जहाज वगैरह का उड़ान भरना, और एक अर्थ था जब कोई अचानक सफलता या लोकप्रियता प्राप्त कर ले, ठीक है। तो यहां जो अर्थ मैंने दिया टेक ऑफ का वो क्या है? लिफ्ट ऑफ, यानी उड़ान भरना, आगे बढ़ जाना। This is truncate का क्या होगा, बोलते हैं जल्दी से। ट्रंकेट याद है आपको? ट्रंकेट मीन्स किसी चीज को छोटा कर देना, याद है? ट्रंकेट मीन्स छोटा कर देना, तो क्या हो जाएगा ट्रंकेट का? टू एब्रीविएट हो जाएगा, छोटा कर देना। एप्रीहेंशन याद हो गया? बोले अपने मन में ऐसे वर्ड्स यूज करें बच्चों, धीरे धीरे आदत हो जाएगी। ऐसे वर्ड जो कभी कठिन लगते रहे होंगे, अभी आप इनको देखते हैं, सुनते हैं, पढ़ते हैं, धीरे धीरे आदत हो जाएगी इनकी। तो एप्रीहेंशन आशंका, भय, तो एप्रीहेंशन का क्या हो जाएगा आपका? एंग्जाइटी, चिंता, भय।
नेक्स्ट वर्ड है आपका रिजम्पशन। याद है आपको, मैंने बताया था आपको ये किससे बना होगा आपका, रिज्यूम से, ठीक है। तो रिजम्पशन किसी चीज की पुनः शुरुआत, पुनः आरंभ, तो याद हो जाएगा रिजम्पशन का रीस्टार्ट, किसी चीज का कंटिन्यूएशन। लेजिटिमेट याद है आपको, लेजिटिमेट कोई चीज जो जायज हो, वैध हो, कानून सम्मत हो, वो लेजिटिमेट होता है। तो क्या हो जाएगा लेजिटिमेट का? लॉफुल। इंड्यूस का क्या हो जाएगा बच्चों, जब मैं आंसर बताया करूं उसके पहले आप सोचा करेंगे हाँ ये होगा, फिर मैं बताऊंगा तो आप पता चलेगा हाँ ये आप जो सोच रहे थे वो सही था या गलत, तो फिर वर्ड्स याद हो जाएंगे। और बाकी वर्ड्स भी डिक्शनरीज वगैरह में तैयार करिएगा, ये सारे वर्ड्स वही मैं देता हूं जो आपके काम के हों। इंड्यूस याद है आपको, किसी को मनाना, प्रेरित करना किसी कार्य के लिए, तो डिसुवेट नहीं होगा, वो क्या हो जाएगा, परसुएड हो जाएगा, हो जाएगा किसी को मनाना, प्रेरित करना, इंस्पायर करना। Go back to the drawing board, important idiom है आपका, अगर आपको याद हो। Go back to the drawing board क्या हो जाएगा, याद है, टू बिगिन अगेन, किसी कार्य को या एक्सपेरिमेंट वगैरह को फिर से शुरू करना। ट्रेजेक्ट्री याद होगा आपको, ट्रेजेक्ट्री कोई कार्य कैसे बढ़ रहा है उसका पथ, उसका रास्ता, उसका रूटीन, उसका कोर्स, तो क्या हो जाएगा, ये कोर्स नहीं होगा बच्चों, ध्यान रखिएगा, ये कोर्स होगा। ये कोर्स क्या होता है, घटिया, बेकार। ये कोर्स क्या होता है, रास्ता। बंगल याद है, बहुत बार आप कार्यों को बंगल कर देते हैं, गड़बड़ कर देते हैं, खराब कर देते हैं, तो आप क्या करते हैं, उन्हें मिस हैंडल करते हैं, मीन्स गलत तरीके से करते हैं, ठीक है। ये सारे वर्ड जरूर तैयार करते रहें। पर डे देखिए, मैं यहाँ पे जो पिछले उसमें Word-power मैंने दिया होगा वो पर डे मैं रिपीट करा रहा हूँ, इसे तैयार करते जाए, इससे आपकी Word-power अच्छी होगी। Word-power अच्छी होगी ना तो धीरे धीरे समझना आसान हो जाएगा। जिस दिन समझना आसान हो जाएगा उस दिन आपके पास सेल्फ कॉन्फिडेंस बूस्ट करेगा, और जिस दिन आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बूस्ट कर गया ना, उस दिन दुनिया में कोई भी चीज आपके लिए कभी मुश्किल नहीं होगी, कठिन नहीं होगी आपके लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, और ये वोकैब है, ये आज का वोकैब कल का आपका एम सी क्यू में दिया जाएगा, इसलिए पढ़ते समय ध्यान से देखा करें। पहला वर्ड है आपका डोमिनेंट। क्या है? डोमिनेंट। डोमिनेट से बनाए, ध्यान से अगर समझेंगे, डोमिनेट किसी को अपने प्रभाव में लेना, उसे दबा देना, अपने अधीन करना। तो डोमिनेंट कौन क्या हो जाएगा, एक ADJECTIVE के रूप में डोमिनेंट मीन्स होता है प्रभावशाली, या अगर छोटे शब्द में आप समझना चाहते हैं तो हो जाता है प्रबल। कोई संभावना अगर बहुत डोमिनेंट है मीन्स क्या है, बहुत प्रबल संभावना है, this is dominant. यानी जो प्रिसाइडिंग हो यानी प्रभावशाली हो, उस चीज को देख रेख कर रहा हो, जो रूलिंग हो सत्ताधारी हो, जो गवर्निंग हो गवर्न कर रहा हो, कंट्रोलिंग हो कंट्रोल कर रहा हो, वो डोमिनेंट है। तो डोमिनेंट क्या हो जाएगा? प्रभावशाली या प्रबल। क्वैगमायर बच्चों कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट वर्ड है। क्वैगमायर एक ADJECTIVE है, ठीक है, यानी किसी NOUN या PRONOUN के बारे में ये और एक्स्ट्रा बताएगा। वैसे क्वैगमायर का जो अर्थ होता है ना, क्वैगमायर का अर्थ होता है दल, दलदल जिसको आप कहते हैं ना, ये बोग, या अगर आपको याद हो मार्श या स्वैम्प। लेकिन अगर आप सोचेंगे जब कोई बोग में, मार्श में या स्वैम्प में चला जाएगा, दलदल में चला जाएगा, तो निश्चित ही उसकी कंडीशन खराब हो जाएगी, कठिन हो जाएगी, क्योंकि वहां से निकलना उसके लिए मुश्किल रहेगा। तो क्वैगमायर का उसी अर्थ पे एक दूसरा अर्थ बनाया गया, कोई कठिन, जटिल या खतरनाक स्थिति, यानी कोई ऐसी कंडीशन जो किसी के लिए बहुत डेंजरस हो, खतरनाक हो, जटिल हो जाए, क्रिटिकल हो जाए, वो स्थिति क्या है? क्वैगमायर कंडीशन है। तो क्वैगमायर क्या हो जाएगा? कठिन, जटिल या खतरनाक स्थिति, मीन्स कोई स्वैम्प दलदल के रूप में, कोई मोराश मीन्स दलदल के रूप में, कोई बोग दलदल के रूप में, कोई पीट बॉग मीन्स दलदल के रूप में, कोई मार्श दलदल के रूप में, कोई मायर दलदल के रूप में या कठिन परिस्थिति के रूप में, कोई क्वैग दलदल के रूप में, कोई मार्शलैंड दलदल के रूप में, कोई फेन झाग वगैरह दलदल के रूप में, कोई श्लफ मीन्स एक तरह से कठिन परिस्थिति के रूप में, कोई क्विक सैंड जहां पे आदमी फंस जाए मीन्स कठिन स्थिति के रूप में, कोई मॉस, कोई ब्याव या कोई मोर मीन्स कोई ऐसा स्थान, कोई ऐसी परिस्थिति जहां से निकलना मुश्किल हो, तो वो कंडीशन, वो सिचुएशन क्या होती है? क्वैगमायर होती है। मीन्स क्या होती है बच्चों? कठिन होती है, जटिल स्थिति होती, क्वैगमायर होती है। याद हो जाएगा क्वैगमायर। चलिए आगे नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, ऑन the verge of. ये एक फ्रेज है। ऑन the verge of क्या होता है? जब कोई कंडीशन किसी कगार पे पहुंच जाती है, कोई कंडीशन किसी कगार पे पहुंच जाती है तो condition on the verge of होती है। जैसे कोई आपसे कहे वह रोने के कगार पे था, तो क्या कहेंगे आप? He was on the verge of weeping. क्या हो जाएगा? On the verge of weeping. तो जब कोई कंडीशन किसी कगार पे, किसी ब्रिंक पे पहुंच जाए तो this is on the verge of, means कगार पर होना, मीन्स वो फोर्थ कमिंग है, यानी आगे आने ही वाली है।
इमीडिएट है, आने ही वाली है। इनएविटेबल है, यानी आने ही वाली, निश्चित आने वाली। लाइकली है, आने ही वाली है। लूमिंग है, वो परिस्थिति आपके इर्द गिर्द मंडरा रही है। पॉसिबल है, आने ही वाली है। प्रोबेबल है, आने ही वाली है। अनअवॉइडेबल है, यानी वो परिस्थिति आने ही वाली है, निश्चित है। तो कोई चीज अगर ऑन the verge of है, यानी बिल्कुल अपनी कगार पर है, होने ही वाली है। रेसेशन, बच्चों ये वर्ड इंपॉर्टेंट है कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इस समय तो वैसे भी इंपॉर्टेंट है इस पैंडेमिक के दौर में, क्योंकि बहुत सारे देश हैं जो आगे रेसेशन का शिकार होंगे, कुछ तो होते जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि रेसेशन मीन्स होता है मंदी का दौर। कौन सा दौर बच्चों? मंदी का दौर। मीन्स जब आर्थिक व्यवस्था, किसी की इकोनॉमिक जो इकोनॉमी है वो बिल्कुल मंदी के दौर में आ जाए, सुस्त पड़ जाए, अर्थात उसकी जो पेस है, जो रफ्तार है बहुत धीमी हो जाए प्रगति की, डेवलपमेंट की, तो वो व्यवस्था, वो इकोनॉमी रेसेशन के दौर से गुजर रही है, मीन्स मंदी के दौर से गुजर रही है, यानी वो व्यवस्था डाउन टर्न देख रही है, अर्थात पतित पतन की तरफ जा रही है, डिप्रेशन की तरफ जा रही है, मीन्स निराशा की तरफ जा रही है, स्लम्प कर रही है, मीन्स नीचे की तरफ जा रही है, स्लो डाउन कर रही है, धीरे धीरे नीचे की तरफ जा रही है, ट्रू कर रही है या ट्रफ कर रही है, मीन्स नीचे की तरफ जा रही है, क्रेडिट क्रंच हो रहा है, यानी कहीं कहीं पैसों की कमी हो रही है, क्रेडिट स्क्वीज कर रही है, पैसों की कमी हो रही है, स्टैग्नेशन आ रहा है, मीन्स एक प्रकार की जड़ता आ रही है, स्टैगफ्लेशन आ रहा है, मीन्स स्टैग्नेशन प्लस इन्फ्लेशन, अर्थात मुद्रा में कमी आ रही, जड़ता आ रही है, बस्ट हो रहा है, मीन्स कहीं कहीं बैठता जा रहा है, कम होता जा रहा है। तो कहीं भी अगर रेसेशन का दौर है, मीन्स किसका दौर है वो? मंदी का दौर। तो कोई आपसे कहे कि भारत में रेसेशन का दौर आने वाला है, मीन्स कौन सा दौर आने वाला है? मंदी का दौर आने वाला है। नेक्स्ट वर्ड है आपका एसर्बिक। ये भी एक ADJECTIVE की तरह काम कर रहा है। एसर्बिक वैसे भी आईसी अगर हो तो नॉर्मली वो आपका ADJECTIVE होता है। तो एसर्बिक मीन्स क्या होता है? एसर्ब से बना है बच्चों। एसर्ब क्या होता है? जो आप वो खट्टी चीजें खाते हैं ना, वो एसर्बिक होते हैं, एसर्ब से बना है वो। मीन्स तो कोई चीज जो शार्प है, कोई जो सरकास्टिक है, तीखा है, व्यंगात्मक है, कोई चीज शार्डोनिक है, तीखा है, कोई चीज सेटायरिकल है, व्यंगात्मक है, स्कैथिंग है, बहुत तीखा, बहुत कठोर है, कटिंग है जो दिल को चुभ जाए, एक्रिमोनियस है, तीखा है। यानी एसर्बिक मीन्स तीक्ष्ण, या इससे बेहतर वर्ड जो मैं बोल रहा हूं बच्चों वो ये तीखा, यानी बहुत सख्त। जैसे मान लीजिए कोई आपकी आलोचना कर रहा है, क्रिटिसिज्म कर रहा है, और उसके क्रिटिसिज्म का जो तरीका है वो बहुत एसर्बिक है, यानी उसकी आलोचना कैसी, बहुत तीखी आलोचना है, बहुत सख्त आलोचना, कठोर आलोचना कर रहा है। This is acerbic.
यहां वर्ड याद रखिएगा बच्चों, एसर्बिक भी और स्कैथिंग, ये दोनों वर्ड्स आपके एसर्बिक भी और स्कैथिंग दोनों इसी EDITORIAL में आपको मिलने वाले हैं। नेक्स्ट वर्ड है आपका अनसब्सटेंशिएटेड। सबसे पहले आप ये वर्ड जान लें बच्चों, ये वर्ड है आपका सब्सटेंशिएट। सब्सटेंशिएट क्या होता है? किसी चीज को सिद्ध करना। क्या होता है बच्चों? सिद्ध करना, किसी चीज को प्रूव करना, किसी चीज को। तो सब्सटेंशिएटेड अगर बोलेंगे, वो चीज जो प्रूवन हो यानी सिद्ध हो, प्रमाणित हो, सत्य पे आधारित हो। तो अगर कोई चीज अनसब्सटेंशिएटेड है तो क्या हो जाएगी? जिसका कोई आधार न हो, यानी जिसका कोई प्रमाण न हो, अर्थात प्रमाण के आधार पर सही सिद्ध न हो, अर्थात वो अप्रमाणित हो, निराधार हो, गैर जरूरी हो, वो अब अनसब्सटेंशिएटेड है। मीन्स क्या है? वो गैर महत्वपूर्ण है, उसका कोई आधार नहीं है। फिर से याद कर लें, सब्सटेंशिएट मीन्स किसी चीज को प्रूव करना, तो सब्सटेंशिएटेड मीन्स क्या हो जाएगा ADJECTIVE के रूप में? प्रूवन यानी सिद्ध, जो चीज सही हो। तो अनसब्सटेंशिएटेड क्या हो जाएगा ADJECTIVE के रूप में? जो चीज प्रूवन न हो, अर्थात गैर प्रमाणित, जिसका कोई आधार न हो, गैर जरूरी, गैर आधारित। नेक्स्ट वर्ड है नेम कॉलिंग। बच्चों यहां बीच में हाइफन दे सकते हैं, नेम कॉलिंग ये बढ़िया वर्ड है। अक्सर क्या होता है, आप किसी को गालियां देते हैं, उसके नाम को गलत तरीके से संबोधित करते हैं, कहते हैं ना हे फलाने, ऐसे। तो जब आप किसी को गलत नाम से संबोधित करते हैं, गालियां वगैरह देते हैं, अब्यूसिव लैंग्वेज यूज करते हैं, तो आप नेम कॉलिंग करते हैं। मीन्स ऑफेंसिव लैंग्वेज या अब्यूसिव लैंग्वेज में जब किसी का नाम आप लेते हो तो ये नेम कॉलिंग कहलाता है। मीन्स किसी का अपमान करना या शुद्ध रूप में गाली देकर के उसके नाम को क्या करना, पुकारना, ये नेम कॉलिंग है आपका। यानी एक तरह से आप उसे क्या कर रहे हैं, डिफेमेशन कर रहे हैं, मीन्स उसका अपमान कर रहे हैं, मानहानि कर रहे हैं, लेबल कर रहे हैं, अर्थात कहीं के उसका लेवल डाउन कर रहे हैं, मेलाइनिंग कर रहे हैं, उसका नाम मैला कर रहे हैं, मीन्स कहीं कहीं गंदा कर रहे हैं, मीन्स अपमान कर रहे हैं, स्लैंडर कर रहे हैं, कलंकित कर रहे हैं, स्मीयरिंग कर रहे हैं, उसके नाम पर धब्बा लगा रहे हैं, विलिफिकेशन कर रहे हैं, मीन्स गंदा काम कर रहे हैं, मीन्स गलत तरीके से उसका नाम ले रहे हैं आप। तो नेम कॉलिंग गाली देने के समान, अर्थात अपमान करना। ब्रिंक एक NOUN है बच्चों, ठीक है। ब्रिंक क्या होता है, जब आप कोई गिलास वगैरह होती है ना, आप उसमें पानी डालते हैं, बिल्कुल ऊपर के सिरे तक आ जाता है। कहां तक आ जाता है? सिरे तक बिल्कुल। तो पानी कहां तक आ गया? ऑन the brink, means बिल्कुल कगार पे, ऊपर।
तो वैसे ही कोई स्थिति अगर कोई कंडीशन बिल्कुल खतरनाक अवस्था के फ्लैश पॉइंट पे आ चुका है, याद करें फ्लैश पॉइंट वो चरम बिंदु जहां पे हॉस्टिलिटी, एनमिटी या वायलेंस होता है, वो फ्लैश पॉइंट है। तो वही फ्लैश पॉइंट जो है ब्रिंक है बच्चों, अर्थात नई उत्तेजक या खतरनाक स्थिति के बिल्कुल निकट होना, अर्थात जब वो पानी आप ले आएंगे ना, अब अगर और पानी डालेंगे तो गिर जाएगा। वैसे ऐसी स्थिति जो और नहीं संभालेंगे तो और खराब हो जाएगी। This is brink, means कोई कगार अर्थात खतरनाक स्थिति के बिल्कुल निकट होना। ये आउटराइट है बच्चों, एडवर्ब के रूप में है। किस रूप में है आउटराइट? एडवर्ब। नाम से देखें आउटराइट अर्थात खुले तौर पर, सीधे सीधे बिल्कुल जो आप हो वो आपका आउटराइट है। मीन्स जैसे कोई कहे उसने कंपटीशन को खुले तौर पे ओपनली जीत लिया तो ही वन the competition. कैसे जीत लिया उसने? आउटराइट मीन्स तो खुले तौर पर, सीधे तौर पर। तो आउटराइट एक एडवर्ब के रूप में है आपका, किस तौर पे? सीधे तौर पे या साफ साफ और सीधा, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है रिवर्ट। बहुत क्या होता है, आप रिवर्ट कर जाते हैं, मीन्स रिट्रीट कर जाते हैं, रिसीड कर जाते हैं, अर्थात पुरानी अवस्था की तरफ वापस चले जाते हैं। This is revert means word कहीं भी लगाओ बच्चों, अगर ये शब्द लगा है कहीं ना, वर्ड, किसी भी शब्द में वर्ड लगा है, वर्ड मीन्स होता है की तरफ। इसी से आपका डाइवर्ट बना है, इसी से इन्वर्ट बना है, इसी से एक्सट्रोवर्ट बना है, इसी से इंट्रोवर्ट बना है, इसी से कन्वर्ट बना है। सब में देखिए वर्ट लगा है बच्चों। वर्ट मीन्स ही की तरफ होता है, तो रिवर्ट यानी पुनः पहले वाली अवस्था में क्या हो जाना, लौट जाना, अर्थात पूर्व दशा या क्रिया में लौट जाना। मीन्स जैसे आपने कुछ पहले कहा हो और फिर उसी अवस्था में वापस आ रहे हो तो आप रिवर्ट कर रहे हैं। तो अर्थात आप क्या कर रहे हैं, रिटर्न कर रहे हैं, आप रिट्रोग्रेस कर रहे हैं, आप रिग्रेस कर रहे हैं, अर्थात पुरानी अवस्था में लौट रहे हैं। डिसाइसिव तो आना चाहिए आपको ADJECTIVE रूप में, आई वी ई है, अर्थात ये क्या हो गया, ADJECTIVE. रिवर्ट क्या था आपका, VERB था। तो डिसाइसिव ADJECTIVE रूप में क्या है, कोई चीज जो निर्णायक हो बच्चों। अक्सर लोग कहते हैं अब ये डिसाइसिव मोमेंट आ गया है, मीन्स क्रंच का समय आ गया है, अर्थात अब ये निर्णय का समय आ गया है, अब ये डिसीजन लेने का समय आ गया है। This is decisive means ये एक निर्णायक समय आ गया। तो डिसाइसिव मीन्स क्या हो जाएगा, निर्णायक, अर्थात resolute, firm, strong minded, strong willed या डिटरमिन्ड, अर्थात जो बिल्कुल निर्णायक हो, निर्णय लेने की अवस्था में हो, वो डिसाइसिव होता है। ठीक है, ये सारे वर्ड्स आप देख लें बच्चों, और अब ये आपके सामने आपका EDITORIAL है।
आज का EDITORIAL है the common factor. क्या है बच्चों? The common factor, अर्थात वो फैक्टर जो बिल्कुल कॉमन है, मीन्स क्या है, बिल्कुल आम है, बिल्कुल सामान्य है वो फैक्टर। तो करें the common factor अर्थात आम तथ्य, सामान्य तथ्य, किससे इस पर ये आपका EDITORIAL है on China in U S politics, यानी ये EDITORIAL आपका चाइना इन यूएस पॉलिटिक्स, यानी अगर आपको लगे सर यूएस के पहले तो यहां द नहीं लगा क्योंकि यूएस के साथ यहां पॉलिटिक्स है न कि देश के रूप में है। तो यानी जो संयुक्त राज्य अमेरिका यूनाइटेड स्टेट्स है उसकी राजनीति में जो चाइना की भूमिका बन रही है उसी पर ये क्या है आपका EDITORIAL, यानी यूएस पॉलिटिक्स में चाइना पर ये आपका EDITORIAL लिखा गया, ठीक है। China is now a dominant subject in U S politics as the election draws closer. पहले वर्ड्स देख लेते हैं बच्चों। चाइना आप जानते हैं यहां क्या है आपका, एक NOUN है आपका, ठीक है, प्रॉपर NOUN है बल्कि कह सकते हैं, और ये चाइनीज हो जाता तो ये प्रॉपर ADJECTIVE हो जाता, हो जाता ना। तो चाइना NOUN हो गया। इज यहां पे क्या है, मेन VERB हो जाएगी आपकी। नाउ क्या है आप जानते हैं, कब का जवाब है, मीन्स एडवर्ब है आपका ये। ए क्या है यहां जानते हैं आप, आर्टिकल या डिटर्मिनर है। SUBJECT क्या है, NOUN, तो अगर SUBJECT NOUN है तो डोमिनेंट क्या हो जाएगा, ADJECTIVE हो जाएगा। इन क्या है, बचपन से आप जानते हैं, प्रीपोजिशन है। जब इन वगैरह के बाद कोई NOUN या NOUN फ्रेज हो तो इन प्रीपोजिशन होता है, और जब इन अकेला आता है तो वो एडवर्ब हो जाता है, एडवर्ब ऑफ प्लेस हो जाता है। यूएस पॉलिटिक्स क्या है, कंपाउंड NOUN ले लें जिसमें पॉलिटिक्स और यूएस दोनों क्या हैं, नाउन्स हैं आपके। एज क्या है यहाँ पे, कंजंक्शन है आपका, एज मीन्स चूंकि या जैसे जैसे। द क्या है, डिटर्मिनर है या what article है आपका। इलेक्शन यहाँ पे क्या है, द के बाद इलेक्शन है, इसका मतलब क्या है यहाँ पे, NOUN के रूप में है, SUBJECT के रूप में है। और ड्रा क्लोजर क्या है यहाँ पे, ड्रास क्या है आपका, यहाँ पे VERB है, इलेक्शन सिंगुलर था तो ड्रा में क्या जुड़ा गया, एस जुड़ा गया, और क्लोजर और नजदीक आता जा रहा है, मीन्स ये क्या है यहाँ पे, एडवर्ब है आपका, ठीक है। चलिए हिंदी देख लेते हैं। कह रहे China is now a dominant subject, यानी चाइना जो है is now अब है, क्या है, अ डोमिनेंट SUBJECT, एक प्रबल विषय है, एक बड़ा विषय, एक प्रभावशाली SUBJECT बन चुका है, एक प्रबल SUBJECT बन चुका है इन यूएस पॉलिटिक्स, किसमें, अमेरिका की राजनीति में। एज जैसे जैसे The election draws closer, जैसे जैसे वहां का चुनाव ड्राज क्लोजर क्या आता जा रहा है, नजदीक आता जा रहा है। यानी जैसे जैसे वहां का चुनाव नजदीक आता जा रहा है वैसे वैसे जो चीन है वहां का क्या बनता जा रहा है, एक डोमिनेंट SUBJECT बनता जा रहा है, मीन्स एक प्रबल विषय, एक महत्वपूर्ण विषय बनता जा रहा है। टोन समझते होंगे बच्चों, ज्यादातर आप देखेंगे EDITORIAL टोन जो होती है वो सजेस्टिव ही होती है, इसमें थोड़ा सा सरकाज्म भी है। सरकाज्म मीन्स व्यंग होता है, टॉन्ट होता है आपका, बट आप सजेस्टिव ही रखें, ठीक है। और ये टोन सजेस्टिव रखने की वजह है, जब आप पूरा पैसेज पढ़ेंगे, EDITORIAL पढ़ेंगे, तो आप ये जान जाएंगे कि यहाँ पे जो EDITORIAL के राइटर हैं वो ये आपको कुछ चीजें बताना चाहते हैं। वो ये बताना चाहते हैं कि प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप जो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, उनका जो तेवर है इधर, उनका जो तेवर मीन्स रवैया है उधर, उनका जो जेस्चर है बोलने वगैरह का, वो बहुत कड़ा हो चुका है। अभी कुछ ही समय पहले जब जनवरी में चीन और अमेरिका के बीच में फर्स्ट फेज ऑफ पैक्ट यानी समझौते के पहले चरण पर इंक किया गया था, मीन्स करार किया गया था, तो उनका तेवर हल्का पड़ चुका था। और तब जो टैरिफ वगैरह पर वो मतलब जो वहां के ट्रेड वगैरह पे वो टैरिफ लगा रहे थे वो सब उन्होंने कम कर दिया था, क्योंकि तेवर उनका हल्का हो गया था, क्योंकि वहां से चीन के राष्ट्रपति की उनकी बातचीत हो चुकी थी। लेकिन कुछ ही समय बाद उनका तेवर वैसे बदल गया जैसे पता चला कि ये जो कोरोना वायरस है जिसकी वजह से पैंडेमिक जो फैला हुआ है, उसमें कहीं न कहीं चीन के एक लैब, वुहान लेबोरेटरी का हाथ हो सकता है। वहां से उनका जो तेवर था वो बिल्कुल चेंज हुआ और अभी तक देखेंगे वो तेवर उनका बना हुआ है और अभी ये बना भी रहेगा। क्यों बना रहेगा? क्योंकि सितंबर, अक्टूबर, नवंबर के आसपास में वहां पे क्या होने वाले हैं, चुनाव होने वाले हैं। जब चुनाव होने वाले होते हैं ना, तो जो पार्टियां होती हैं या सरकारें होती हैं उनका रवैया क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, उनका देश प्रेम क्या हो जाता है, बहुत बढ़ जाता है, और वो जनता को वास्तव में बेवकूफ बनाने के क्या करने लगते हैं, कोशिश करने लगते हैं, देश प्रेम की दुहाई दे करके, तमाम ऐसे मुद्दे उठा करके जो कहीं ना कहीं पीपल को, लोगों को डायरेक्ट तौर पे अट्रैक्ट करते हों। तो यही ये पूरा EDITORIAL आपको बताया गया, जिसमें बताया गया कि एक तरफ रिपब्लिकन्स की तरफ से ये रहेंगे, डोनाल्ड ट्रंप रहेंगे, तो दूसरी तरफ डेमोक्रेट्स, वहां जो पार्टी डेमोक्रेटिक पार्टी, उसकी तरफ से जो जो बिडेन है, जो वहां के प्रिजम्पटिव क्या है, वहां पे कंटेस्टेंट है, उम्मीदवार हैं, वो रहेंगे। जो बिडेन जो है चीन को लेकर ही उनके ऊपर वार कर रहे थे, लेकिन उन्हें भी धीरे धीरे समझ में आ रहा है कि लोग यानी जो जॉन डोनाल्ड ट्रंप के समर्थक हैं उनको जो बिडेन कहने के बजाय बीजिंग बिडेन कहने लगे हैं, अर्थात एक ऐसा व्यक्ति, ऐसा उम्मीदवार जो चीन के पक्ष में खड़ा है। तो अब जो बिडेन को कहीं कहीं सोचना पड़ रहा है कि अगर वो चीन पर आक्रामक होते हैं तो भी खतरा है और चीन पर आक्रामक नहीं होते हैं तो भी खतरा है। तो लेखक ने एक सुझाव दिया है कि उन्हें आक्रामक होकर के भी न होकर के भी इन दोनों रास्तों से अलग हटकर एक तीसरा रास्ता अपनाना चाहिए जिसमें इस पूरे विश्व की क्या छिपी हुई है, भलाई छिपी हुई, कम से कम कोई नुकसान तो विश्व का नहीं होने वाला है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या बताया गया इस इस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, राष्ट्रपति Donald Trump is entering deeper. Deeper यहां क्या है बच्चों? एंटरिंग डीपर, कहां जा रहे हैं? डीप में जा रहे हैं, डीपर जा रहे हैं। इनटू, देखिए लोग कहते हैं बच्चों Grammar में इंटर इनटू का प्रयोग नहीं होता है, कहते हैं ना इंटर इनटू का प्रयोग नहीं होता है, लेकिन मैं एक चीज आपको समझा रहा हूं जो आपको समझना चाहिए। देखिए सबसे पहले आप ये जान लें बच्चों कि इंटर इनटू ये है इंटर अपान जाने पहले। इंटर अपान क्या होता है? जब आप किसी करियर, ये सिंगल are है, करियर की शुरुआत करते हैं तो वो इंटर अपान होता है। जब आप किसी करियर की शुरुआत करते हैं तो वो इंटर अपान होता है। ठीक है, पहली चीज। दूसरा जान लें, इंटर इनटू, इंटर इनटू भी होता है जब आप किसी AGREEMENT के एक पक्ष के रूप में होते हैं तो भी उस AGREEMENT में आप इंटर इनटू करते हैं। जब आप किसी चीज में शेयर करते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं, तो भी आप इंटर इनटू करते हैं। यानी जो लोग कहते हैं कि इंटर इनटू का प्रयोग नहीं करना चाहिए, तो आप जान लें जब आप किसी AGREEMENT वगैरह के, समझौते वगैरह के एक पार्ट के रूप में हो तो इंटर इनटू का प्रयोग कर लीजिए, और जब आप किसी चीज में शेयर कर रहे हो, पार्टिसिपेट कर रहे हो, तो भी आप इंटर इनटू का प्रयोग कर लें, और जब आप किसी चीज की बिगनिंग कर रहे होंगे तो भी इंटर इनटू का प्रयोग करिएगा। ठीक है, तो ये मत समझिए कि इंटर इनटू के साथ, इंटर के साथ इनटू नहीं लगता है। देखें तो President Donald Trump is entering deeper into a political quagmire. Quagmire याद हो गया, एक प्रकार की क्रिटिकल कंडीशन अर्थात जटिल स्थिति। कौन सी थी? क्रिटिकल स्थिति, डिफिकल्ट कंडीशन। यानी जो राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप हैं is entering deeper into a political quagmire, यानी वो एक राजनीतिक दलदल में, राजनीतिक संकट में क्या होते जा रहे हैं, फंसते जा रहे हैं। यानी एक प्रकार के मार्श में, एक प्रकार के स्वैम्प में, अर्थात राजनीतिक दलदल में, राजनीतिक विपत्ति में, राजनीतिक क्रिटिकल कंडीशन में इंटरिंग डीपर इनटू, गहराई तक फंसते जा रहे हैं। ऑन थ्री रिलेटेड फ्रंट्स, कहां फंसते जा रहे हैं वो? थ्री रिलेटेड फ्रंट्स, तीन संबंधित फ्रंट्स पर, मोर्चों पर, यानी तीन संबंधित मोर्चों पर वो एक पॉलिटिकल क्वैगमायर में क्या करते जा रहे हैं, इंटर इंटू करते जा रहे हैं, प्रवेश करते जा रहे हैं, अर्थात कहीं न कहीं वो उसमें फंसते जा रहे हैं। पहला क्या है, अमेरिकाज डेथ टॉल, यानी सबसे पहला फ्रंट क्या है जिसमें फंस रहे हैं वो, अमेरिका में मरने वालों की डेथ टॉल। बच्चों क्या है, याद है ना, डेथ टॉल, मरने वालों की संख्या from Covid nineteen is perilously, अभी कल मैंने आपको पेरिलस बताया था, डेंजरस, पेरिलस, हैजार्डस और what what जो खतरनाक हो, मीन्स जटिल स्थिति में पहुंच चुका हो। तो पेरिलसली क्या हो जाएगा यहां पे आपका एडवर्ब हो जाएगा, adjective plus L Y adverb. Adverb क्यों लिया, क्योंकि क्लोज यहां पर ADJECTIVE के रूप में है। देखें फिर से, अमेरिकाज डेथ टॉल यानी अमेरिका में मरने वालों की जो संख्या है from Covid nineteen, Covid nineteen से, is perilously close, वो खतरनाक स्तर पर क्लोज, बिल्कुल निकट आ चुकी है, to the psychologically important mark. कहां तक निकट आ चुकी है, मनोवैज्ञानिक रूप से एक महत्वपूर्ण नंबर तक आ चुकी है, मार्क निशान तक आ चुकी है, और वो मार्क क्या है, ऑफ वन लाख, यानी एक लाख, जो कि एक साइकोलॉजिकली मनोवैज्ञानिक रूप से एक इंपॉर्टेंट मार्क है, मीन्स ध्यान देने लायक महत्वपूर्ण मार्क है, मीन्स एक चिन्ह है, निशान है। एक लाख के निशान पर वहां के मरने वालों के डेथ टॉल, मरने वालों क्या पहुंच चुकी है, संख्या पहुंच चुकी है। बच्चों अगर ध्यान देखेंगे ना, मार्क क्या है यहाँ पे, NOUN है, निशान, तो फिर इंपॉर्टेंट क्या हो जाएगा, ADJECTIVE, और जो ADJECTIVE के बारे में एल वाई युक्त सब बता रहे हो क्या हो जाएगा, एडवर्ब। पहले एडवर्ब आया, फिर ADJECTIVE आया और फिर आपका NOUN आया, ठीक है। यानी डोनाल्ड ट्रंप जो है वो तीन प्रकार के मोर्चों पर राजनीतिक रूप से फंसते जा रहे हैं। पहला क्या है उनका जिस पे फंस रहे हैं वो, कि अमेरिका में करीब एक लाख के निशान तक, जो कि मनोवैज्ञानिक रूप से बहुत महत्वपूर्ण मार्क है, वहां तक मरने वालों की संख्या हो चुकी है, यानी पेरिलसली क्लोज हो, यानी खतरनाक स्तर तक पहुंच चुकी है, अर्थात एक लाख लोग वहां पे अब तो मर चुके हैं, एक लाख लोग बच्चों। दूसरा क्या है, the economy, जो वहां की अर्थव्यवस्था है, looks to be on the verge of, on the verge of याद हो गया, की कगार पर, यानी वहां की जो अर्थव्यवस्था है लुक्स, वो दिखाई दे रही है, to be on the verge of, की कगार पर, of slipping into, slipping into धंसती जा रही, फंसती जा रही है, इनटू अ डीप रिसेशन, किसमें, एक गहरी मंदी में। यानी दूसरी स्थिति क्या है कि वहां की अर्थव्यवस्था जो है वो किसकी कगार पे आ गई है, डीप रिसेशन, यानी बहुत बड़ी मंदी की ऑन the verge of कगार पे आ गई है, ऐसा वहां प्रतीत हो रहा है। ये दूसरी उनकी समस्या है।
If not outright depression, हाँ ठीक है कि अभी ये डीप रिसेशन में जा रही है वहां की economy, if not outright depression, outright सीधे तौर पे, खुले तौर पे, यानी यदि सीधे तौर पे आप ये न कहें कि ये डिप्रेशन में नहीं जा रही, मीन्स निराशा के दौर में नहीं जा रही है, लेकिन आप ये कह सकते हैं कि वो डीप रिसेशन में जा रही है, अर्थात गहन मंदी के दौर पर जा रही है। इन the wake of, याद है in the wake of, in the wake of means होता है परिणाम स्वरूप, यही होता है बच्चों ना, परिणाम स्वरूप means in the wake of. तो क्यों पहुंच रही है एक डीप रिसेशन में? In the wake of the pandemic impact, यानी जो इस महामारी का प्रभाव हुआ है उसके परिणाम स्वरूप ऐसा हो रहा है। अक्रॉस सेक्टर्स, सेक्टर्स क्षेत्र, सेक्ट्स, विंग्स, यानी अलग अलग क्षेत्रों में, सारे क्षेत्रों में जो पैंडेमिक का प्रभाव पड़ा है उसके कारण अगर हम ये नहीं कहें कि सीधे तौर पे निराशा में पहुंच रही है, तो हम ये कह सकते हैं कि वहां की इकोनॉमी रिसेशन में पहुंच रही, मीन्स मंदी के दौर में पहुंच रही है। एंड और तीसरी तीसरा फ्रंट क्या है उनके पॉलिटिकल क्वैगमायर का, कि his management of both the crisis. ध्यान से देखिए बच्चों, बोथ लगाना, बोथ के बाद हमेशा काउंटेबल NOUN आता है और वो भी काउंटेबल NOUN जो रहेगा वो हमेशा प्लूरल रहेगा। तो ध्यान से देखें, क्राइसिस कैसे लिखा है बच्चों, ऐसे नहीं लिखा है, ऐसे नहीं, आई को किसमें बदल दिया गया, ई में, क्योंकि मैंने कहा था एक EDITORIAL में आपको, जिस NOUN के बगल लास्ट में I S होता है जनरली उसका प्लूरल बनाते समय उसे ई एस में बदल देते हैं। तो यहां भी देखिए बोथ के बाद आपको क्या लगाया गया, ई एस हो गया क्राइसिस में। तीसरा उनका फ्रंट क्या है परेशानी का, कि his management of both the crisis, कि दोनों ही परेशानियों का, कौन सी दोनों परेशानियां बच्चों, जो डेथ टॉल वहां की बढ़ती जा रही है जो एक लाख के इंपॉर्टेंट मार्क तक पहुंच चुकी है, और दूसरा वहां की इकोनॉमी जो डीप रिसेशन में जा रही है, इन दोनों ही परेशानियों के संकटों के में उनका जो मैनेजमेंट है, उनका जो प्रबंधन है, उनकी जो व्यवस्था है, is facing acerbic criticism. उस मैनेजमेंट को क्या सामना करना पड़ रहा है, एसर्बिक क्रिटिसिज्म, तीखी आलोचना का सामना करना पड़ रहा है फ्रॉम डेमोक्रेट्स। किनके द्वारा, डेमोक्रेट्स के द्वारा, यानी जो वहां डेमोक्रेटिक पार्टी के नेता हैं वो लोग तीखी आलोचना कर रहे हैं। Even as the twenty twenty U S presidential election draws closer, जैसे जैसे वहां दो हज़ार बीस का प्रेसिडेंशियल इलेक्शन, राष्ट्रपति का चुनाव ड्राज क्लोजर, क्या होता जा रहा है, निकट आता जा रहा है। यानी जैसे जैसे ये ट्वेंटी ट्वेंटी का वहां चुनाव, प्रेसिडेंशियल का चुनाव निकट आता जा रहा है, वैसे वैसे डेमोक्रेट्स की जो आलोचना है, क्रिटिसिज्म है, वो क्या होती जा रही है, एसर्बिक होती जा रही है। मींस क्या होती जा रही है, स्कैथिंग होती जा रही है। मींस क्या होती जा रही है, बहुत तीखी होती जा रही, सख्त होती जा रही है।
There is one factor that links, करें there is one factor, देखिए वन बच्चों सिंगुलर है तो देयर के साथ क्या लगा, is. There is one factor, एक ऐसा तथ्य है that links, और दैट देखिए रिलेटिव PRONOUN है, किसके लिए लगा, फैक्टर के लिए, सिंगुलर के लिए, तो लिंक में क्या जुड़ गया, एस। यानी एक ऐसा तथ्य है that links जो जोड़ देता है ऑल थ्री पॉलिटिकल हैजर्ड्स, इन तीनों राजनीतिक हैजर्ड्स को, मीन्स खतरों को, हैजर्ड्स मीन्स खतरे, खतरे समझते हैं बच्चों, ये तो आप बचपन से जानते हैं, डेंजर ये भी जान ले, पेरिल ये आप बचपन से जानते हैं, रिस्क, और अभी आपने ये भी जान लिया हैजर्ड, है ना। डेंजर, पेरिल, रिस्क, हैजर्ड, सबके मीन्स क्या, खतरा। डेंजर से डेंजरस बन गया, पेरिल से पेरिलस बन गया, रिस्क से रिस्की बन गया, और हैजर्ड से हैजर्डस बन गया। तो क्या हो जाएंगे, एडजेक्टिव्स हो जाएंगे, ठीक है। करें एक ऐसा फैक्टर है that links all three political hazards, जो तीनों उन राजनीतिक खतरों को क्या करता है, लिंक करता है, जोड़ता है। He is facing, जिन तीनों खतरों का वो क्या कर रहे हैं, सामना कर रहे हैं। कौन, डोनाल्ड ट्रंप। और वो एक फैक्टर क्या है, चाइना। यानी चीन ऐसा है जो उनके तीनों राजनीतिक खतरों में एक फैक्टर का काम करता है। यानी उनके तीनों जो खतरे हैं, तीनों मोर्चों पे जो खतरे हैं, उनमें एक ही फैक्टर है, और वो फैक्टर क्या है, चीन है उनका। सोचिए कितनी बड़ी बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं। करें ऑन the pandemic front, यानी जो ये महामारी का मोर्चा है, इस फ्रंट पर Mister Trump has regularly tweeted. Tweeted समझते होंगे बच्चों, वैसे ट्वीट मीन्स चहचहाना होता है, लेकिन आजकल ट्विटर का जमाना है, तो ट्विटर पे जब आप कुछ लिखते हैं तो आप क्या करते हैं, ट्वीट करते हैं। आजकल के प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, नेता वगैरह ऐसा ही करते हैं, ट्वीट करते हैं। अब वो जनता से सीधे बोलने के बजाय इनडायरेक्ट वे में बात करते हैं। अब जिनके पास ट्विटर नहीं है, गांव की जनता, वो क्या करेगी, सोचें आप। तो करें ऑन the pandemic front, यानी जो महामारी का मोर्चा है, इस मोर्चे पर Mister Trump has regularly tweeted, has tweeted, ये तो प्रेजेंट परफेक्ट हो गया, और रेगुलरली समझते होंगे बच्चों नियमित रूप से, अर्थात कितनी बार, नियमित रूप से, हर बार, अर्थात ये एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी की तरह क्या करेगा, काम करेगा। यानी उन्होंने नियमित रूप से ट्वीटेड, ट्वीट किया है, किस मोर्चे पर, पेंडेमिक मोर्चे पर, टू the effect, पूरे इफेक्ट के साथ, प्रभाव के साथ, दैट की the novel corona virus, कि जो novel corona virus Covid nineteen है, ought to be called, passive voice है ना, ऑट टू बी कॉल्ड, यानी इस कोरोना वायरस को पुकारा जाना चाहिए बुलाया जाना चाहिए the China virus. किस नाम से? चाइना वायरस के नाम से। यानी वो निरंतर रूप से ट्वीट करते रहे पैंडेमिक फ्रंट पर कि इस कोरोना वायरस को आप कोरोना वायरस न कहें, चाइना वायरस कहें। एंड और his top officials, कल पढ़ा था ना ऑफिशियल्स अधिकारी, उनके जो बड़े अधिकारी हैं, मुख्य अधिकारी हैं उनके, including secretary of state Mike Pompeo, जिनमें कौन शामिल हैं? Secretary of state Mike Pompeo, यानी माइक पॉम्पियो सहित, इंक्लूडिंग मीन सहित, माइक पॉम्पियो सहित जो कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, माइक पॉम्पियो सहित उनके जो टॉप ऑफिशियल्स हैं have made unsubstantiated suggestions. मैं एक Grammar आपको दिखाना चाह रहा हूं बच्चों, देखें आपने पढ़ा था ना कि इंक्लूडिंग, एक्सक्लूडिंग वगैरह के बाद जो SUBJECT होता है वो मायने नहीं रखता है, इंक्लूडिंग से पहले जो SUBJECT होता है वो मायने है। तो देखिए his top officials, ये क्या है आपका, ये यहां SUBJECT हो जाएगा। इंक्लूडिंग के बाद secretary of state Mike Pompeo है, लेकिन माइक पॉम्पियो के बावजूद हैव लगा है क्योंकि ये माइक पॉम्पियो के लिए नहीं है, इंक्लूडिंग से पहले टॉप ऑफिशियल्स के लिए है। यानी माइक पॉम्पियो सहित उनके जो बड़े मुख्य अधिकारी हैं उन अधिकारियों ने have made unsubstantiated suggestions, याद है अनसब्सटेंशिएटेड निराधार, बिना प्रमाण, अप्रमाणित, उन्होंने निराधार सजेशंस दिए, सुझाव दिए हैं दैट की the virus may have leaked out, leak out बाहर निकलना, कि जो वायरस है मे have leaked out, हो सकता है ये वायरस बाहर निकला हो ऑफ अ वुहान लेबोरेटरी, कहां से? वुहान प्रयोगशाला से। यानी माइक पॉम्पियो सहित जो कि स्टेट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है वहां के अमेरिका के, उनके सहित वहां के जो मुख्य अधिकारी हैं डोनाल्ड ट्रंप के, इन सारे लोगों ने एक निराधार अनसब्सटेंशिएटेड सजेशन दिए, निराधार सुझाव दिए कि वो जो वायरस है वो कहां से निकला होगा, वुहान लेबोरेटरी से हो सकता है निकला हो। वाइल एक तरफ Mister Trump appeared relatively more mollified, mollified याद है, शांत, मिटिगेटेड, सूथड, यानी एक तरफ मिस्टर ट्रंप अपीयर्ड प्रतीत हुए, प्रकट हुए, रिलेटिवली मोर मोलिफाइड। कहीं कहीं पे बच्चों EDITORIAL से आपको कुछ सीख लेनी होगी। रिलेटिवली के बाद आप कंपेरेटिव नहीं यूज कर सकते हैं, लेकिन आप निरंतर देखेंगे ज्यादातर रिलेटिवली के साथ यहाँ पे कंपेरेटिव दिया गया होता है, लेकिन आप पॉजिटिव डिग्री लीजिएगा, मच का प्रयोग करिएगा या वेरी का प्रयोग करिएगा, न कि मोर का प्रयोग करिएगा। तो एक तरफ mister Trump appeared relatively, तुलनात्मक रूप से मोर मोलिफाइड, यानी मिस्टर ट्रंप क्या हो गए, बिल्कुल शांत हो गए, अधिक शांत हो गए। आफ्टर अ कॉल, किसके बाद? उस कॉल के बाद with Chinese president Xi Jinping in late March, यानी जब मार्च के उत्तरार्ध में चाइनीज प्रेसिडेंट जी जिनपिंग से उनकी कॉल पे क्या हुई, बात हुई, तो उसके बाद रिलेटिवली मोर मोलिफाइड, एक तरफ वो क्या हो गए, शांत हो गए, लेकिन ही रिवर्टेड, लेकिन फिर से वो अपनी पुरानी अवस्था में चले गए, टू नेम कॉलिंग, और क्या देने लगे, गालियां देने लगे, मींस गलत शब्दों का उपयोग करने लगे। A few weeks thereafter, thereafter के बाद, यानी कुछ सप्ताहों के बाद उसी चीन को या वहां के राष्ट्रपति को वो नेम कॉलिंग करने लगे, जबकि उसी राष्ट्रपति से बात करने के बाद जनवरी के अंत में वो मोर मोलिफाइड हो गए थे, तुलनात्मक रूप से थोड़े से शांत हो गए थे। लेकिन कुछ ही सप्ताहों बाद, a few weeks, a few के बाद हमेशा प्लूरल NOUN लें, ठीक है, अ फ्यू मीन्स कुछ सप्ताहों के बाद, यानी a few weeks thereafter, thereafter क्या होता है बच्चों, एडवर्ब के रूप में के बाद, यानी कुछ सप्ताहों के बाद वो चाइनीज राष्ट्रपति या चीन के बारे में नेम कॉलिंग करने लगे, मीन्स क्या करने लगे, गालियां बकने लगे, गलत शब्दों का प्रयोग करने लगे। बीजिंग मीनवाइल, जब इन the meanwhile होता है तो वह एक NOUN की तरह काम करता है, और जब इस रूप में मीनवाइल होता है तो यह एक एडवर्ब की तरह काम करता है। मीनवाइल मीन्स इस बीच, इस दौरान, इस दौरान Beijing has concertedly pushed a campaign, concertedly मजबूत तौर पे, ठोस तरीके से, अच्छी तरह से, सॉलिड तौर पे, यानी बीजिंग ने क्या किया इस दौरान, has concertedly pushed a campaign, campaign याद है ना, एक ड्राइव, एक एक्सपेडिशन, यानी इस बीच क्या हुआ, बीजिंग यानी चीन ने ठोस तौर पे, ठोस तरीके से एक कैंपेन चलाया चलाया है अराउंड the message, क्या देकर के, निरंतर एक मैसेज देकर के, दैट की the virus, कि जो वायरस है, contrary to any publicly verified evidence, ये वायरस के बारे में है, contrary to any publicly verified evidence, यानी सार्वजनिक रूप से किसी वेरीफाइड सत्यापित प्रमाण के विपरीत चीन के चीन ने एक ऐसा कैंपेन चलाया जिसमें उसने मैसेज में कहा कि जो वायरस है ओरिजिनेटेड आउटसाइड चाइना, ये कहां उत्पन्न हुआ था, चीन से बाहर उत्पन्न हुआ था। यहां भी जान ले बच्चों, देखिए ध्यान से, अगर ये एविडेंस क्या है, NOUN, तो NOUN के पहले वेरीफाइड क्या हो जाएगा, पास्ट पार्टिसिपल के रूप में ADJECTIVE, और ADJECTIVE से पहले पब्लिकली क्या हो जाएगा, पब्लिक प्लस एल वाई क्या हो जाएगा आपका, एडवर्ब की तरह काम करेगा।
और ये ओरिजिनेटेड क्या हो गया यहां पे, VERB हो गई आपकी second form. Outside China, China अगर NOUN है तो NOUN के पहले अगर आउटसाइड, इनसाइड, इन, आउट वगैरह आता है तो वह एक प्रीपोजिशन की तरह काम करता है। और अगर outside, inside, in, out, up, down अकेले आते हैं तुरंत समझ जाएं वो वहां एडवर्ब की तरह काम कर रहे हैं। यानी बीजिंग ने एक अभियान चलाया ठोस तौर पे, कंसर्टेडली, ठोस तौर पे एक कैंपेन चलाया, एक अभियान चलाया अराउंड the masses, क्या देकर के, यह संदेश देकर के, यह जो वायरस है ओरिजिनेटेड आउटसाइड चाइना, ये चाइना में नहीं, ये चाइना से बाहर ओरिजिनेट हुआ, उत्पन्न हुआ, जो कि contrary to any publicly verified evidence है, यानी सार्वजनिक तौर पे किसी सत्यापित प्रमाण के क्या है, बिल्कुल ये विपरीत है। क्या चीन जो कह रहा है। ऑन the economic front, यानी आर्थिक मोर्चे पर, the savage trade war, वो जो जंगलियों वाला यानी असभ्यतापूर्ण, बर्बरतापूर्ण या अशिष्टतापूर्ण या खराब दौर का जो ट्रेड वार है, मीन्स व्यापार का युद्ध है, व्यापारिक वाणिज्यिक युद्ध है, that roiled, roiled means होता है नाराज कर देना बच्चों, किसी को अनाय कर देना, राइल कर देना, किसी को खिजला देना, चिढ़ा देना। फिर से देख लें यहां पे, कह रहे ऑन the economic front यानी आर्थिक मोर्चे पर, the savage trade war, वो जो अशिष्टतापूर्ण उनके बीच जो वाणिज्यिक युद्ध था, that roiled global markets, जिसने वैश्विक बाजार को बिल्कुल क्या कर दिया था, रॉइल्ड, खिजा दिया था, चिढ़ा दिया था, through most of twenty nineteen. कब? Through most of twenty nineteen, twenty nineteen के मोस्ट ऑफ, अधिकतर समय से होकर, यानी ज्यादातर समय जो ट्वेंटी नाइनटीन का था उसमें जो ग्लोबल मार्केट्स थे यानी वैश्विक बाजार थे, वो रॉइल्ड, बिल्कुल खींच गए थे, नाराज हो गए थे। किससे? उस सैवेज वार से जो किसके बीच चल रहा था, अमेरिका और चीन के बीच में। लेकिन वो savage trade war appeared to be near a resolution, appeared to be near, ऐसा लगा जैसे वो ट्रेड वार नि, निकट आ चुका हो, और रिजोल्यूशन किसके निकट आ चुका हो, एक समाधान के निकट आ चुका हो। व्हेन, जब वाशिंगटन एंड बीजिंग यानी अमेरिका और चीन ने इंक्ड, इंक्ड मीन्स करार करना बच्चों, दस्तावेज पर हस्ताक्षर करना, जब वाशिंगटन और बीजिंग यानी अमेरिका और बीजिंग ने करार किया the phase one pact, यानी पहले चरण के पैक्ट पर, समझौते पर, फॉर लोअर टैरिफ्स, किसके लिए, शुल्क को कम करने के लिए, एंड ट्रेड कंसेशंस, और व्यापार में छूट रियायतें देने के लिए, दिस जनवरी, इस जनवरी में। देखिए जनवरी के पहले दिस लगा है ना, इसलिए यहां पे इन एट का प्रयोग नहीं किया गया। उल्टा उल्टा पढ़े बच्चों, इस जनवरी में ट्रेड कंसेशंस के लिए, व्यापार में रियायत देने के लिए, लोअर टैरिफ्स और शुल्क को कम करने के लिए जब फेज वन पैक्ट हुआ, पहले चरण का समझौता हुआ वाशिंगटन और बीजिंग के बीच में, तो ऐसा लगा कि जो पूरे दो हज़ार उन्नीस के ज्यादातर समय में पूरा वैश्विक बाजार रॉयल करता रहा, नाराज दिखा, खिजा रहा, चिढ़ा रहा, जैसे लगा कि उसका एक रेजोल्यूशन मिल गया हो, मीन्स एक समाधान मिल गया हो। मैं चाहूंगा बच्चों थोड़ा सा समय लूं मैं आपका, पहले ये वर्ड देख लें, रेजोल्यूशन। इसके तीन अर्थ होते हैं बच्चे। एक अर्थ क्या होता है? समाधान। दूसरा अर्थ तो आप जानते होंगे संकल्प, और तीसरा अर्थ भी होता है आपका एक प्रस्ताव। जब संसद में कोई रेजोल्यूशन पेश किया जाता है तो एक प्रस्ताव पेश किया जाता, एक मोशन प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है। और जब आप जिंदगी में एक रेजोल्यूशन लेते हैं तो आप एक डिटर्मिनेशन ले रहे होते हैं, एक संकल्प ले रहे होते हैं। और जब किसी चीज को आप रिजॉल्व कर लेते हैं तो उसका एक रेजोल्यूशन निकल जाता है, मींस एक समाधान निकल जाता है। यानी एक ही शब्द है रेजोल्यूशन, इसके मीन्स समाधान भी होता है सॉल्यूशन के रूप में, एक संकल्प भी होता है डिटर्मिनेशन के रूप में, और एक प्रस्ताव भी होता है मोशन के रूप में, ठीक है। चलिए कहां से देख लें बच्चों, यहां से करें the pandemic appears. पहले यहां एक बैकग्राउंड ले लें थोड़ा सा बच्चों कि जनवरी में, इस जनवरी में क्या हुआ, फेज वन पैक्ट हुआ अमेरिका और चीन के बीच में, जिससे ऐसा लगा कि वो जो उनके बीच में एक ट्रेड वार चल रहा था उसका क्या निकल गया है, एक रिजोल्यूशन निकल गया है, ठीक है। लेकिन the pandemic appears, ऐसा लगता है कि जो महामारी है appears to have set that process back. Set back, set back क्या है, फ्रेजल VERB है। सेट बैक मीन्स होता है पीछे ढकेल देना, रोक देना किसी चीज को। और ये that process क्या है यहाँ पे, ऑब्जेक्ट। तो सेट और बैक के बीच में ये ऑब्जेक्ट डाला गया, इसका मतलब सेट बैक यहां पे कौन सा फ्रेजल VERB है बच्चों, कौन सा है ये, ट्रांजिटिव, ठीक है, ये ट्रांजिटिव फ्रेजल VERB है। यानी the pandemic appears, ऐसा लगता है कि ये जो पैंडेमिक है appears to have set that process back, ऐसा लगता है कि उस प्रोसेस को, उस प्रक्रिया को इस पैंडेमिक ने सेट बैक क्या कर दिया हो, रोक दिया हो, कंसीडरेबली, अधिकतर तौर पे, यानी बहुत अधिक तौर पे देखें, मात्रा में देखें तो वो जो प्रोसेस था वो सेट बैक कर गया हो, रुक गया हो इस पैंडेमिक के कारण, ऐसा लगता हो। कौन सा प्रोसेस, वो जो फेज वन का उनके बीच में क्या हुआ था, पैक्ट हुआ था। किस लिए हुआ था, लोअर टैरिफ्स के लिए, शुल्कों को कम करने के लिए, और ट्रेड कंसेशंस के लिए, यानी व्यापार में छूट देने के लिए। और कब हुआ था, इसी जनवरी में हुआ था।
अब इस पैंडेमिक ने क्या किया, उस प्रोसेस को सेटबैक, लगभग रोक दिया है। क्यों? क्योंकि नीदर साइड, नीदर साइड दो में से कोई भी नहीं, यानी न तो अमेरिका और न ही चाइना। अगर यही नीदर के बजाय आपको नन दे दिया जाएगा एग्जाम में तो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जब दो ही लोग हैं तो नन नहीं आएगा, नीदर आएगा। नन हमेशा दो से अधिक के लिए आता है। तो neither side will be in the mood, दोनों ही पक्ष जो हैं इस मूड में नहीं होंगे, इस भाव में नहीं होंगे टू मेक कंसेशंस, कि अब वो क्या दें, रियायतें दें, छूट दें। Given that, given that means इस चीज को ध्यान में रखते हुए कि tens of millions of jobs, कि दसियों लाखों जॉब्स यानी करोड़ों की संख्या में जो नौकरियां हैं have been lost, वो क्या हो चुकी हैं, खत्म हो चुकी हैं इन the U S, कहां, अमेरिका में। And China is far from, far from बहुत दूर होना, China is far from an economic recovery, और चाइना जो है वो अपनी आर्थिक रिकवरी को प्राप्त करने से क्या है, बहुत दूर है। यानी एक तरफ चाइना की आर्थिक रिकवरी होनी मुश्किल है, तो दूसरी तरफ यू एस में क्या हुआ है, tens of millions of jobs जो हैं have been lost, खत्म हो चुके हैं। तो ऐसी स्थिति में neither side will be in the mood, दोनों ही पक्ष इस मुद्रा में नहीं होंगे टू मेक कंसेशंस, कि वो एक दूसरे को क्या दें, कोई रियायत दें, कोई छूट दें वो। It is however, however जब कंजंक्शन के रूप में नहीं आता है तो वह एक एडवर्ब की तरह काम करता है, ठीक है, यानी जो भी हो, it is the third factor, ये तीसरा फैक्टर है बच्चों। यानी पहला जो डेथ टॉल वाला फैक्टर था, दूसरा जो इकोनॉमी के रिसेशन में जाने का फैक्टर था, वो दोनों फैक्टर नहीं, it is the third factor, ये तीसरा फैक्टर है। कौन सा तीसरा याद है? The presidential poll in November, जो नवंबर में क्या होने वाला है, राष्ट्रपति का चुनाव होने वाला है, ये वो तीसरा फैक्टर है that could most significantly, most significantly बहुत महत्वपूर्ण तौर पे, बहुत ज्यादा, यानी ये तीसरा फैक्टर है that could most significantly alter, जो बहुत अधिक बदल सकता है the landscape, किसको, दृश्य को। यानी ये तीसरा फैक्टर है जो सबसे अधिक जिम्मेदार हो सकता है इस परिदृश्य को बदलने में। कौन सा परिदृश्य? Of conflict ridden bilateral ties. Bilateral ties बच्चों द्विपक्षीय संबंध है ना, बाइलैटरल जब यूनिलैटरल है तो क्या है, एक पक्षीय है, और टाइज है तो क्या है, संबंध है, और बाइलैटरल है तो द्विपक्षीय है। तो ये जो बाइलैटरल संबंध, द्विपक्षीय संबंध है अमेरिका और चीन के बीच में, ये कॉन्फ्लिक्ट रिडन है। कॉन्फ्लिक्ट रिडन मतलब यानी कलहग्रस्त है, हमेशा इनमें क्या करता रहता, चलता रहता है, संघर्ष चलता रहता है, यानी युद्धरत, संघर्षरत ये जो द्विपक्षीय संबंध है, इनका जो परिदृश्य है वो बहुत अधिक क्या हो सकता है, अल्टर, बदल सकता है। क्यों बदल सकता है? क्योंकि नवंबर में क्या होने वाले हैं, वहां पे राष्ट्रपति चुनाव होने वाले हैं। प्रिजम्पटिव, प्रिजम्पटिव किससे बना है बच्चों? प्रिज्यूम से, याद करें, रिज्यूम से रिजम्पशन था, वैसे प्रिज्यूम से यहां पे प्रिजम्पशन और प्रिजम्पटिव है आपका, ठीक है। प्रिजम्पटिव मीन्स होता है संभावित। प्रिजम्पटिव डेमोक्रेटिक नॉमिनी यानी जो संभावित डेमोक्रेटिक नॉमिनी, डेमोक्रेटिक वहां की पार्टी, वहां दो ही पार्टियां, रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक। नॉमिनी यानी जिन्होंने अपना नाम लिखवाया हो अर्थात उम्मीदवार, नहीं वहां के जो संभावित डेमोक्रेटिक नॉमिनी उम्मीदवार हैं एंड और फार्मर वाइस प्रेसिडेंट, और जो वहां के पूर्व मुख्य राष्ट्र सॉरी उपराष्ट्रपति रहे हैं कौन, जो बिडेन, यानी जो बिडेन जो वहां के फार्मर वाइस प्रेसिडेंट हैं, पूर्व उपराष्ट्रपति हैं और डेमोक्रेटिक नॉमिनी भी हैं, प्रिजम्पटिव संभावित वहां के डेमोक्रेटिक उम्मीदवार भी हैं, इन्होंने क्या किया है, has for several months launched, यानी कई महीनों से हैज लॉन्च्ड इन्होंने शुरू कर रखा है स्कैथिंग अटैक्स। क्या शुरू कर रखा है? तीखा हमला करते रहे हैं ये on mister Trump's bungling. Bungling याद हो गया ना, बुरा काम, खराब काम, यानी मिस्टर ट्रंप के खराब कामों पर ये तीखा अटैक करते रहे हैं। कब से? हैज फॉर सेवरल मंथ्स, पिछले कई महीनों से, in the early phases of viral transmission, यानी वायरल ट्रांसमिशन, समझ रहे हैं बच्चों, संक्रमण के फैलने को, यानी वायरल ट्रांसमिशन के जो शुरुआती दौर थे, शुरुआती चरण में, उसमें जो बंगलिंग थी मिस्टर ट्रंप के, मिस्टर ट्रंप की जो खराब तरीके से काम करना था, उस पर जो बिडेन क्या करते रहे, स्कैथिंग अटैक्स करते रहे, मीन्स तीखा हमला करते रहे। कब से? फॉर सेवरल मंथ्स, कई महीनों से। देखिए ध्यान देखिएगा, बंगलिंग यहां जीरंड है, इसलिए यहां पे पॉजिटिव केस का क्या किया गया है, प्रयोग किया गया है। इंक्लूडिंग, और क्या करते रहे हैं वो, रिपीटेड मैसेजिंग, नहीं बार बार जो बिडेन जो है ये संदेश देते रहे हैं दैट की the president was slow, कि जो राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप हैं वो कहीं न कहीं स्लो थे, धीमे थे, to respond to वार्निंग साइंस, किसमें धीमे थे वो? वार्निंग साइंस, यानी जो चिन्ह मिल रहे थे, संकेत मिल रहे थे खतरे के, उसमें रिस्पॉन्ड करने में, अर्थात उसमें जवाबी कार्यवाही करने में मिस्टर ट्रंप कहीं न कहीं स्लो थे। ऐसा जो बिडेन रिपीटेड मैसेजिंग, बार बार क्या देते रहे हैं, संदेश देते रहे हैं। फ्रॉम वुहान, जो संकेत राष्ट्रपति ट्रंप को कहां से मिल रहे थे, वुहान से मिल रहे थे। एंड और क्या आरोप लगा रहे हैं वो, रिलेक्टेंट, वो जो बिडेन ये भी कह रहे हैं कि राष्ट्रपति ट्रंप कहीं न कहीं रिलेक्टेंट थे, आनाकानी कर रहे थे, अनविलिंग थे to lock down the U S, U S में क्या लगाने के लिए, लॉकडाउन लगाने के लिए, टू एनफोर्स फिजिकल डिस्टेंसिंग, जिस लॉकडाउन के द्वारा फिजिकल डिस्टेंसिंग को, समझ रहे होंगे फिजिकल डिस्टेंसिंग, फिजिकल डिस्टेंसिंग को इन्फोर्स किया जा सके, मीन्स लागू किया जा सके, तो उस लॉकडाउन को करने में भी कहीं न कहीं मिस्टर ट्रंप क्या रहे, रिलेक्टेंट रहे। और ऐसा किसने कहा, जो बिडेन ने कहा। और उन्होंने क्या कहा कि जब वुहान से उन्हें वार्निंग साइंस मिल रहे थे, खतरे के संकेत मिल रहे थे, तो उसको उन्होंने रिस्पॉन्ड करने में भी क्या दिखाई, धीमापन दिखाया। किन्होंने, प्रेसिडेंट ट्रंप ने। ऐसा आरोप लगाया किसने, जो बिडेन ने, जो वहां के संभावित डेमोक्रेटिक उम्मीदवार हैं। Pro Trump campaign organisations, pro means बच्चों इस अवस्था में पता है क्या होता है, प्रो मीन्स समर्थक, ये वर्ड आपको याद है ना, PRONOUN, NOUN के लिए, प्रो मीन्स के लिए, तो NOUN के लिए जो शब्द लगाते हैं वो PRONOUN होता है। वैसे ही प्रो के लिए अर्थात जिनके लिए आप काम करते हैं आप उनके प्रो हैं, ठीक है। तो प्रो, फिर से देख लें बच्चों यहां से आप एक मिनट बस करें, प्रो ट्रंप कैंपेन ऑर्गेनाइजेशंस, यानी जो डोनाल्ड ट्रंप के कैंपेन ऑर्गेनाइजेशंस, उनके अभियान चलाने के जो ऑर्गेनाइजेशन संगठन है वो प्रो यानी समर्थक, यानी ट्रंप के जो समर्थक अभियान ऑर्गेनाइजेशंस हैं, have in turn, in turn बदले में, have taken to labelling, कहीं न कहीं उन्होंने क्या किया है, मिस्टर जो बिडेन को लेबलिंग, उन पर एक चस्पा लगा दिया, उन पर यह आरोप लगा दिया है, किन पर, मिस्टर बिडेन पर, कि मिस्टर बिडेन क्या है, बीजिंग बिडेन है। यानी जो बिडेन क्या कर रहे हैं, डोनाल्ड ट्रंप पे आरोप लगा रहे हैं कि वुहान से संकेत मिल रहे थे खतरे के, बट उन्होंने धीमापन दिखाया, और भी बहुत सारे लॉकडाउन लगाने में धीमे रहे। तो जो प्रो ट्रंप कैंपेन ऑर्गेनाइजेशंस हैं, यानी जो उनके ट्रंप के समर्थक संगठन है, वो जो बिडेन पर लेबल कर रहे हैं, अर्थात उनके नाम के साथ क्या लगा रहे हैं कि जो बिडेन है वो बीजिंग बिडेन है, समझ रहे हैं, यानी ये चीन के बिडेन है, हमारे नहीं है। विच जो चीज Gives Democrats the tough choice. जो चीज डेमोक्रेट्स के लिए, जिस पार्टी के जो बिडेन है उन डेमोक्रेट्स के लिए टफ चॉइस उत्पन्न कर दे रही है, यानी एक कठिन चुनौती पेश कर दे रही है। ऑफ ईदर अटैकिंग, कि या तो वो ट्रंप पर क्या करें, सॉरी या तो वो अटैक करें आर डिफेंड, या फिर समर्थन करें चीन का, चाइना का। यानी समझिए बात को, जो बिडेन पर ट्रंप के समर्थक संगठन क्या लगा रहे हैं कि ये चीन के समर्थक हैं, तो जो डेमोक्रेट्स हैं उनके पार्टी के, जो बिडेन के, उनके लिए टफ चॉइस है, यानी बड़ी मुश्किल समय आ चुका है कि या तो उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि वो चीन पर अटैक करें या उस चीन पर क्या करें, वो उनका समर्थन करें। इफ यदि Mister Biden does either, either means दो में से एक, यानी यदि मिस्टर बिडेन डज, यहां बच्चों मेन VERB है, देखिए इसका आगे कोई VERB नहीं है। यदि मिस्टर बिडेन जो है इनमें से कोई भी एक करते हैं, क्या कोई भी एक मतलब अगर वो चीन का विरोध करते हैं, अटैक करते हैं, या फिर चीन को डिफेंड करते हैं, इन दोनों में से कोई भी एक करते हैं तो he will open himself up. Open up means क्या होता है? जद में आ जाना, अर्थात अपने आप को सामने ले आना। यानी तो फिर क्या हो जाएगा कि he will open himself up to political attacks, तो फिर कहीं न कहीं वो राजनीतिक हमलों की जद में आ जाएंगे, यानी कहीं न कहीं वो राजनीतिक हमलों के लिए ओपन हो जाएंगे, लोग उन पर राजनीतिक हमले करेंगे कि ये देखिए, जैसे अटैक करेंगे तो फिर लोग ये कहेंगे कि देखिए चीन इतना बड़ा देश है उसका विरोध कर रहे हैं, और अगर डिफेंड करेंगे तो लोग ये कहेंगे अरे ये तो चीन के समर्थक हैं। तो दोनों में से कुछ भी करते हैं बिडेन अगर, तो कहीं ना कहीं वो पॉलिटिकल अटैक्स के लिए ओपन अप हो जाएंगे, अर्थात उसकी जद में आ जाएंगे। हाउएवर, जो भी हो, there is a third way, एक तीसरा रास्ता है, यानी वो न तो अटैक करें और न ही डिफेंड करें, उनके लिए जो बिडेन के लिए एक तीसरा रास्ता है। क्या? कि if he steps back, वो पीछे हट जाएं, फ्रॉम the brink of, उस चीज की कगार से, किस चीज की कगार से? Of what some analysts are describing as the potential new cold war. यानी जो एनालिस्ट हैं, सम एनालिस्ट, कुछ विश्लेषक हैं, वो एक कह रहे हैं कि एक बड़ा नया शीत युद्ध होने वाला है, जिसे वो डिस्क्राइब एज कर रहे हैं। देखिए बच्चों, डिस्क्राइब एज याद आया ना, यानी कुछ एनालिस्ट क्या कह रहे हैं कि एक नया बड़ा शीत युद्ध होने वाला है, तो उसकी कगार से मिस्टर जो बिडेन जो है अपने आप को स्टेप बैक कर लें, पीछे कर लें। कौन सा न्यू कोल्ड वार बच्चों?
बेस्ड ऑन, जो आधारित है, the understanding, इस समझ पर, दैट की neither side would stand to gain, कि दोनों ही पक्षों को कुछ नहीं मिलना है, यानी न तो अमेरिका को कुछ मिलना है न ही चीन को कुछ मिलना है, from the cumulative tally of economic and geopolitical conflict. यानी अगर अमेरिका और चीन इकोनॉमिक स्तर पर यानी आर्थिक स्तर पर और जियोपॉलिटिकल यानी पॉलिटिकल स्तर पे भी और इकोनॉमिक स्तर, दोनों स्तरों पे यदि वो कॉन्फ्लिक्ट करते हैं यानी संघर्ष करते हैं, तो उनका क्यूमुलेटिव टैली यानी जो समुचित आंकड़ा होगा उससे वुड स्टैंड टू गेन, उन्हें कुछ भी हासिल नहीं होगा, क्योंकि यहां नीदर लिखा है ना, दोनों को कुछ भी हासिल नहीं होगा। तो ऐसी स्थिति में अगर इन चीजों से जो बिडेन अपने आप को स्टेप बैक कर लेते हैं, बचा लेते हैं, तो he may not only avert a torrid clash between the two nations, तो फिर उन दो राष्ट्रों के बीच जो एक गर्मी से भरा हुआ क्लैश है, यानी जो कहीं न कहीं शत्रुतापूर्ण जो उनका क्लैश है, झगड़ा है, उसको सिर्फ वो एवर्ट ही नहीं कर लेंगे, उससे बचा ही नहीं लेंगे, बट आल्सो, यहां आल्सो होना चाहिए तो नहीं है, बट आल्सो बल्कि इन the process, इस प्रक्रिया में he might win over, वह विन ओवर, विन ओवर में समर्थन प्राप्त कर लेना, वह कौन, वह जो बिडेन, वो समर्थन भी प्राप्त कर लेंगे। किनका समर्थन प्राप्त कर लेंगे? इकोनॉमिकली सिक्योर, जो आर्थिक रूप से असुरक्षित हैं, इंडिपेंडेंट, जो स्वतंत्र हैं, एंड अनडिसाइडेड वोटर्स, और जो अनिर्णय की स्थिति में वोटर्स हैं अक्रॉस the U S, पूरे यू एस में, नहीं पूरे यू एस में वो वोटर्स जो अनडिसाइडेड हैं, तय नहीं कर पा रहे हैं किसको वोट देना है, इंडिपेंडेंट हैं, स्वतंत्र हैं, इकोनॉमिकली इनसिक्योर हैं, आर्थिक रूप से असुरक्षित हैं, ऐसे लोगों का he might win over, वो क्या प्राप्त कर लेंगे? समर्थन प्राप्त कर लेंगे। कौन? Joe Biden. In the process, इस प्रोसेस में, इस प्रक्रिया में, कौन सी प्रक्रिया? जब वो इस प्रकार के पोटेंशियली न्यू कोल्ड वार जो उत्पन्न हो रहा है, इससे अमेरिका को या अपने आप को क्या रख लेंगे? स्टेप बैक रख लेंगे। तो वहां के जो लोग हैं जो इकोनॉमिकली इनसिक्योर फील कर रहे हैं, जो इंडिपेंडेंट हैं, जो अनडिसाइडेड वोटर्स हैं, उनको पूरे यू एस में कहीं न कहीं जो बिडेन का वो क्या कर देंगे? समर्थन कर देंगे। Who are who are decisively important, जो वोटर्स जो वोटर्स are decisively important, निर्णायक रूप से जरूरी है, महत्वपूर्ण है, टू सिक्योर एन इलेक्शन, एक इलेक्शन को जीतने के लिए, इलेक्शन विक्ट्री यानी उस विक्ट्री को प्राप्त करने के लिए।
Not only the U S and China, केवल यू एस और चाइना ही नहीं, बट the world, बल्कि संसार भी, एट लार्ज कुल मिलाकर, कुल मिलाकर ये पूरा संसार भी माइट स्टैंड टू गेन, कुछ खोएगा नहीं, माइट स्टैंड टू गेन यानी कुछ ना कुछ प्राप्त ही करेगा, if he did that, यदि जो बिडेन ने ऐसा किया। कैसा किया? उस new cold war, potential new cold war से अपने आप को क्या रखा, दूर रखा। ठीक है, चलिए बच्चों ये सारी वर्ड्स हैं, जल्दी से देख लें। डोमिनेंट आपको याद होगा, जो प्रबल हो, मीन्स क्या हो, जो बच्चों डोमिनेंट हो, प्रबल हो, प्रभावशाली है, वो डोमिनेंट है। पेरिलसली खतरनाक तौर पे, मीन्स हैजार्डस के तौर पे या डेंजरस के तौर पे। रेसेशन मंदी का दौर। एसर्बिक बहुत तीखा। मोलिफाइड अधिक शांत। मीनवाइल इस बीच। ओरिजिनेटेड उत्पन्न हुआ। इंक्ड इंक्ड करार किया, दस्तखत किया। कंसिडरेबली पर्याप्त तौर पर। बाइलैटरल द्विपक्षीय। रिलेक्टेंट मीन्स अनिच्छुक, अनविलिंग। ड्रा क्लोजर जो और नजदीक आता जाए, यहां पे ई आर रहेगा बच्चों। साइकोलॉजिकली मनोवैज्ञानिक तौर पर। आउटराइट सीधे तौर पर, पूरे तौर पर। हैजार्ड्स खतरे। रिवर्टेड पुनः उसी अवस्था में वापस आ जाना। कंसर्टेडली ठोस तरीके से, मजबूत तरीके से। सैवेज असभ्य। पैक्ट समझौता। गिवन that इस चीज को ध्यान में रखते हुए कि। प्रिजम्पटिव संभावित। इन्फोर्स लागू करना किसी कानून, नियम, AGREEMENT वगैरह को। क्वैगमायर कोई कठिन, कोई जटिल स्थिति। ऑन the verge of की कगार पर। डिप्रेशन निराशा, फ्रस्ट्रेशन। अनसब्सटेंशिएटेड जो निराधार हो और बिना प्रमाण के हो। नेम कॉलिंग गलत शब्दों का उपयोग। कैंपेन अभियान। रॉयल्ड राइल कर देना, अनाय कर देना, एग्जैस्परेट कर देना, मीन्स चिढ़ा देना, खिजा देना। कंसेशंस रियायतें, डिस्काउंट्स। सिग्निफिकेंटली महत्वपूर्ण तौर पे, इंपॉर्टेंटली। स्कैथिंग तीखा, एसर्बिक। एवर्ट टाल देना, बच जाना, अवॉइड कर जाना। डेथ टॉल याद है, मरने वालों की संख्या। स्लिप इनटू प्रवेश कर जाना। In the wake of consequently अर्थात परिणाम स्वरूप। लीक आउट ओपन हो जाना मीन्स बाहर निकल आना। There after adverb के रूप में है मीन्स इसके बाद। एविडेंस प्रमाण, प्रूफ। रिजोल्यूशन यहां समाधान के रूप में लेंगे तो सॉल्यूशन, प्रस्ताव के रूप में लेंगे तो मोशन कोई ऑफर, और तीसरा दृढ़ संकल्प के रूप में लेंगे तो डिटर्मिनेशन। सेटबैक रोक देना, स्थगित कर देना। कॉन्फ्लिक्ट रिडन यानी संघर्षरत।
बंगलिंग बुरे तौर पे कार्य करने वाला, और पोटेंशियल मीन्स जो क्षमतावान हो, बड़े तौर पे हो। और ये मैंने सारे वो वर्ड्स दिए हैं आपको, जो ये सारे वर्ड्स आप देख लीजिएगा और बच्चों एक और समझेंगे, इसे जरूर तैयार करिएगा। और आगे जैसे ही आपका ये वीडियो खत्म होने वाला होगा तो देखेंगे वो वीडियोस मेरी आपको दिखाई देंगे, उनके लिंक्स वगैरह दिखाई देंगे। आप वो वीडियो जो पहले किए हैं वो भी देख सकते हैं। यदि आप नहीं देख पाए हैं तो आप इन वीडियोज़ को जरूर देखिएगा, ठीक है। ये मेरा सेशन कैसा रहा जरूर बताइएगा, मेरी मेहनत कैसी जा रही है, आपको फ़ायदा मिल रहा है कि नहीं, आपको लाभ मिल रहा है कि नहीं, आपके वर्ड्स वगैरह धीरे धीरे बेहतर हो रहे हैं कि नहीं, चीज़ें समझ पा रहे हैं कि नहीं, जरूर बताइएगा मुझे, ठीक है। और कल मिलते हैं फिर करेक्ट नौ बजे नेक्स्ट सेशन में बच्चों, ठीक है। तब तक के लिए अलविदा। आप हमेशा खुश रहें, ऐसे ही हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें। Thank you for watching this video. Have a nice day.